तो हेलो प्रेंट्स वेलकम टू मैं यूट्टीब चैनल इस डाव तो आज मैं आपको कुछ नहीं रखाने वाला हूं जो कि क्रेटर्स के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छी चीज है जैसे कुछ नियू क्रेटर्स होते हैं जैसे लोग यूटुब चैनल स्टार्ट करते हैं उसके लिए आपको बहुत सी चीज़े रिक्वायर होती हैं जैसे कि सबसे ज़रूरी आपकी वीडिओ में जो आपका इंटरो होगा इंटरो जितनाब्रो रफाशनल होता है ऊत्नी ज्याद़ है जैसा कि हम सभी को पता है यूटुब वीडियो के लिये सबसेना जुरूरी थ। नेल और इंट्रो ही है हैं तो आज मैं आपको बताने वाला हूं आप अपनी यूट्यूब वीडियो के लिए इंट्रो वीडियो इंट्रो कैसे बना सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हमें एक application डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से जैसा कि मैं प्ले स्टोर में गया यहां पर आपको डारेक्टली सर्च करना है इंट्रो मेकर आपको यहां सबसे ऊपर ही एक एक एप मिलेगी इंट्रो मेकर पोर यूट्यूब के नाम से आपको इस पर क्लिक करना है जैसा कि इस एप को मैंने ओर्डरेक्टी डाउनलोड किया हुआ है तो मैं इस डिरेक्टली उपन करूंगा आपको इस डाउनलोड करना है और इस उपन करना है उपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा जो आपकी स्क्रीन पर अभी दिख रहा है इसके बाद आपको यहाँ पर बहुत से टेंपलेट्स मिलेंगे जो की पूरी तरह प्री हैं इनके उपर किसी तरह का कोई कोपी राइट नहीं है आपको लगबख हर कैटेग्री के टेंपलेट्स प्री मिल जाएंगे और एक कैटेग्री में आपको बहुत से टेंपलेट्स देखने को मिलेंगे और तो और आप यहा बार में सर्च भी कर जाकते हैं अपने पसंदीधा टेंपलेट के लिए तो मैं बताता हूँ यह किस तरह से काम करता है आपको यहां से कोई सब एक template जो पको बेस्ट लगता हो आपकी category से match करता हो उसे choose करना है जैसा कि मैं इस वाले को choose करता हूं यहां से आपको best quality जैप download करना चाहते हैं से पहले download करना होगा अगर आप 1080p में डामलोड करें तो वह बहुत ज्यादा बैस्ट होगा इससे क्वालिटी आपके इंट्रों की बहुत ही ज्यादा अच्छी होगी तो मैं इसे डामलोड करता हूं कि इसका साइज भी काफी कम है जो कि दो एमबी है उसके बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा उसके बाद जैसे कि कुछ खास नहीं है मैं दूसरा डामलोड करता हूं मैं सबसे पहला वाला ही डामलोड करता हूं कि यहां पर मैंने सब पहले ही डामलोड किया हुआ है इसके आगे आप इसके बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा यहां पर आपको टाइटल यह को आप्शन हो मिलता है नीचे ब्लू लाइन में आप आपको डिरेक्ली इस पर क्लिक करना है और इस टेक्स्ट को आप एडिट कर सकते हैं तो मैं एडिट करके यहां पर लिखता हूं जैसे डार्क जो की मेरे यूटिब चैनल का नाम है इसके बाद आपके सामने बहुत से पॉंट आ देंगे आपको इस आभी पॉंट चूज कर सकते हैं जो आपको बेस्ट लगता हो और आपकी केटेग्री से मैच करता हो और तो और यह टेक्स्ट आपके इंट्रो वीडियो की कलर्स के साथ भी मैच होना चाहिए इससे वीडियो और भी ज्यादा अच्छी दिखेगी आपको यहां से और भी काफी तरह के कई डिजाइ और तो और आपको एनिमेशन भी मिलेंगी जैसा कि मैंने यहां आपको दिखाया आपको लगबग हर टाइप के अडिमेशन मिल जाएंगी यहां से आप उसकी स्पीड को भी मैनेज कर सकते हैं जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूं मतलब हर ऑप्षिन में आपको एक नया फीचर मिलेगा जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा इसके बाद अगर मैं डिरेक्टली किसी को चूज करके डंग करता हूं अब देख सकते हैं मेरी वीडियो बनके तयार है आप अपनी स्क्रीन तर देख पा रहे होंगे पर इस वीडियो में फिलाल कोई साउंड नहीं है तो साउंड के लिए आपको यहां पर नीचे की तरफ एक म्यूजिक को आप्शन मिलता है उस पर क्लिक करना है जैसा कि मैंने पर क्लिक किया आपको यहां से बहुत सारे साउंड मिल जाएंगे और इसकी सबसे अची बात आपको हर तरह से साउंड मिल जाएंगे और तो और आपको साउंड का सोर्स भी मिलेगा कि वह साउंड कहां से लिया गया है जैसा कि यूट्यूब पर एक बहुत भी बड़ा चै से मिलेंगे जैसा कि मैं लिखाता हूँ मैंने ये वोडंट चेंज इट पर क्लिक किया कि आपको नीचे की तरफ कि कुछ पढ़ने को मिलेगा यहां पर इसका नाम है और ब्रैकेट में लिखा है ncs release ncs का मतलब है no copyright sound आप इसे directly यहां से यूज़ कर सकते हैं और यूज़ कर ने के लिए अपको यहां प्लस वाले सञ़ियर क्लिक करना है अब आप यहां से इसा इसा रियुक्न अपने इन्ट्रो में लगा सकते हैं और यहां से से फेडेन और पयर आओ का ओप्शन हे आपको मिल करके यहां से इसे ओके गईता हूं और अब आप अपनी वीडियो देख सकते हैं कि आपका इंट्रो लगबग बनके त्यार हैं अब आपको यहां पर ऊपर की तरफ कौने में एक टिक का निशान दिख़ा होगा उस पर क्लिक करना है उससे पहले एक और चीज़ बतादूं आपको नीचे पिचल को आप्शन नीचे की तरफ कौने में पिचल को आप्शन मिलेगा आपको इस पर क्लिक करना है आपको यहां से बहुत सी इमेजिस मिल जाएंगी जिनने आप यूज कर सकते हैं अपने इंट्रो में आप यहां से कस्टम ली अपनी गैल्टी से भी चूज कर सकते हैं जाएंगा तरह यहां पर आपको लगबग है तरह के इमोजी सोचल मीडिया के लोगो और भी बहुत कुछ देखने को मिल सकते हैं यहां पर किसी को भी डाउनलोड करके हैं चूज कर सकते हैं जैसे कि मैं इस्टाइब डाउनलोड करता हूं आप यहां पर इस असान लगा सक सब्सक्राइब करें और इसके बाद नीचे टाइटल का उप्शन दिख रहा होगा आप यहां से अलग अलग टेक्स्ट को भी इस्तिमाल कर सकते हैं जिसे आपका टेक्स्ट का स्टाइल होगा वो चेंज होगा जैसे कि अगर मैं इसे यूज करूँ और मैं यहां पर इसे एड लिखार्ण करूँगो और उसके बाद कि यहां पर आपको दूसरी प्लेट में पॉप्सें दिख रहा होगा डवल टैप्टू अब आपको यहां यहां पर डबल टैप करना है आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ स्टाइब का इंटरफेस आ गया जो की देखने में बहुत ही जादा वन्डरफुल है तो आप यहां पर इसे उपर से टिक करते हैं कि इसके बाद आपको कुछ स्टैप का इंटरफिश देखने को मिलेगा एक्सपोर्टिंग वीडियो यह आपकी वीडियो से वो रही आपकी गैलरी में और इसमें आपको किसी तरह कोई भी कॉपिराइट नहीं मिलता है और तो अगर आप कि नोग कोई रहाओ कोई यूज करने हैं जिसका कोई राइट कि और के पास तो उसके लिए आपको यहां पर नीचे प्रेड़ेट इनको भी देता है आप इसा डारेक्रली यहां से कॉपी किजिए है और जब भी अपना यूट्यूब या कहीं पर भी इस इंट्रो को यूज क या कुछ और copyright वाला सीन है तो आपके वीडियो पर किसी करेंगा कोई copyright आने के चांसे बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएंगे तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक बटन पर क्लिक करें थैंक्स